दोस्तों H L A B twenty seven के टेस्ट के बारे में मैं यहाँ बताऊंगा और वो रोग क्या है, जिसका इलाज क्या है, ये सारी जानकारी इस वीडियो में होंगी, तो ध्यान से देखिएगा। और कुछ समझ नहीं आया मुझे कमेंट कर सकते हैं या मुझे कॉल भी करके पूछ सकते हैं। दोस्तों बात करेंगे H L A B twenty seven रोग के बारे में। एनक्लोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस रोग कहा जाता है इसको, लेकिन H L A B twenty seven test होता है। अब ये H L A B twenty seven test क्या है और ये पॉजिटिव आने के बाद क्या हुआ और इसका इलाज किसमें है, ये सारी जानकारी मिलेंगी आपको। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, यहाँ आपको हर प्रकार की स्वास्थ्य संबंधित जानकारी मिलती रहती है और एच एल ए के बारे में भी और इलाज के बारे में भी। तो H L A B twenty एक एच एल ए हमारे शरीर में एक जीन होता है, जब वो पॉजिटिव आ जाता है तब ये रोग होना स्टार्ट हो जाता है। आपके शरीर में कभी भी पेन होने लग जाता है, एच एल ए एक्टिव हो जाता है, वो जीन होता है वो एक्टिव हो जाता है और वो हर किसी शरीर में नहीं होता लगभग, जब वो एक्टिव जीन की बात कर रहा हूँ मैं। और ये जेनेटिक माना जाता है साइंटिस्ट के अनुसार तो। बाकी ये लगभग आज के समय तो बहुत सारे नाइन्टी परसेंट लोगों के तो सिंगल परिवार में ही पॉजिटिव आ रहे हैं। बाकी जब वो पॉजिटिव आ जाते हैं, मैंने ऐसे केस देखे हैं कि वो लगातार हर उसके बच्चों में बच्चों बच्चों में चलता रहता है। ये ऐसा इस जो बीमारी है उसका सीन होता है। एच एल ए टेस्ट होता है इसका, क्योंकि एच एल ए जीन होता है वो एक्टिव होता है, तो इसलिए एच एल ए जो टेस्ट होता है उसमें वो पॉजिटिव आ जाता है और इससे उसका पता चल जाता है कि ये इस बीमारी का ग्रसित है। इसको आप गठिया बाई ये ना समझें, क्योंकि गठिया बाई रोग अलग होता है, वो वात का रोग होता है और वो वात की दवाएं इसमें चलती नहीं है। लगभग निन्यानवे परसेंट एलोपैथिक डॉक्टर आप लोगों को यही कह के खिलाते हैं दवाएं कि गठिया बाई रोग है और कई सालों तक खिलाते हैं, फिर एच एल ए का जांच कराते हैं, फिर एच एल ए की भी वही दवाई चलाते हैं, बस नाम चेंज कर देते हैं, वो साल्ट वो सेम ही होते हैं, क्योंकि उसमें इलाज ही नहीं है एलोपैथ में, और वैसे एलोपैथ में किसी चीज़ का इलाज नहीं है। वैसे एलोपैथिक डॉक्टर भी कह देते हैं सत्तर अस्सी परसेंट कि इसका इलाज एलोपैथ में नहीं है, आप कहीं और ट्राई कीजिए। और लगभग नहीं कहते हैं, वो लोग लूटने वाले होते हैं, वो आपको लूटते रहते हैं कई सालों तक, फिर आप हाथ थक हार के आयुर्वेद में आते हैं। आयुर्वेद में भी मैं आपको कंडीशन बताता हूँ, आयुर्वेद में भी हर किसी के पास इसका इलाज नहीं है, जो कि खुद का फॉर्मूले बना के देते हैं, लगभग हर किसी के पास इसका इलाज नहीं है। बहुत कम लोग हैं जिनके पास एच एल ए का इलाज है। इलाज के बारे में बताऊंगा, वीडियो देखते रहिए। जैसे कि मैं बताता हूं कि हम पैंतीस सालों से हमारी फैमिली है एच एल ए का इलाज कर रही है, बिल्कुल परमानेंट कर रही है, लाइफ टाइम ठीक हो जाते हैं। लेकिन ये नहीं कहते कि हम बच्चों में नहीं जाएंगे, क्योंकि जेनेटिक चलता है, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि आपने ट्रीटमेंट लिया है। टाइम लगता है आठ नौ दस महीने, लेकिन बिल्कुल ठीक हो जाओगे, ठीक है। आगे कंडीशन क्या होती है, अगर एलोपैथिक आप दवाई खाते हो तो आप कुछ करने लायक नहीं बचते हैं, आप बिस्तर पर लेट जाते हैं। और वैसे भी जिन जो ये कंडीशन झेल रहे हैं उनको तो पता है, जिन जो अभी पॉजिटिव है लेटेस्ट उनको पेन स्टार्ट हुआ है, उनके लिए बात है कि हो सके तो प्लीज़ एलोपैथ की तरफ ना जाएँ। मेरे बहुत ज़्यादा लोग ठीक हो चुके हैं, आप भी ठीक हो सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। H L A B twenty seven ठीक करना बस सब्र का खेल है, सब्र करते रहो ठीक हो जाओगे, कोई बड़ी बात नहीं है। टाइम लगता है, सब्र करना पड़ेगा, दवाएं सुबह शाम रेगुलर परहेज के साथ करनी पड़ेगी, आराम से ठीक होते हैं। ओके, वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने H L A B twenty seven के पेशेंट तक ये वीडियो पहुँचाइए और मुझे आप कॉल भी कर सकते हो कभी भी। मिलते हैं ऐसी वीडियोज़ के साथ, नमस्कार।